देश और दुनिया की तमाब खबरों पर आईए डालते हैं एक नजर आजमगड़ में आठ सुत्रिय मांगों को लेकर धरने पर बैठे लिकवालों को सरकार की सक्स्ति वा मनला युज की अपील और कडाके ठंड भी लिकवालों को डिगा नहीं सकी लिकवालों का धरना लगातार जारी दा लिकवाल संक्य जिलादक्ष ने कहा कि सरकार उनके साथ वारता नहीं करिए वही जब हमारे टीवी टॉंटी नियूस के समवादाता ने जिलादक्ष से बात की जो लाधक्ष ने बताया कि मंडला योक्तिने जितनी भी मांगे फुरी होना बताया वो हमारी मांग ही नहीं रही है सुनिए क्योंकि वो सारे साथ ही अन्याय के खिला पड़ रहे हैं वो नहीं के साथ है इसलिए उनका मनोबल बिल्कुल बढ़ा हुआ है किसी भी साथी का घटा हुआ सरकार अब अपने ही नेड़े में फंस चुकी और मैं खुले मन से कहना चाहूँगा कि सरकार को जो राय मस्विरा देने वाले सासन के ऊच अधिकारी हैं वह सही बात नव बता करके सरकार को धुल्मूल रवया अपनाने के लिए मजबूर कर रहे हैं और गलत पौहमी में डल है अभी एक चीज मैं आपको बता दूगा कि अभी कमिशनर महोदय का कल एक प्रेस वारता हुई जिसमें आज की समाचार पत्रों में उनका है कि लेखपालों की धाई साल में बहुत मांगे मान ली गई लेकिन जिन जिन चीजों का उन्होंने जिक्र किया है वह हमारी कभी मां मांगे 2016 से चल नहीं है और उसमें से अगर चार्चा भी मांगे मान ली हो गई होती तो आज हमको दरी पर बैठने किया सकता नहीं पड़ती इसलिए हमारी कोई मांग आज तक मानी ही नहीं गई जो कि हमारी मांग दोजार सोरे से है कि काम कारेबादी बिलकुल सही बात है सा पूरे झाय जम्यदारी जो है शांसन की star सरकार कि इसके लिए लिए लिखाल संबर कहते ही जिम्मेदार क्योंकि मेरा प्रांती संग 555 पत्रक दिया है साथा से बार्ता करने के लिए अब बताये कि मैं करहाँ हूं कि मेरी मांगो प्या बार्ता करीए अब कोई बारता ही नह